नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं knowledge knorr. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, मेरे इस चैनल पर संडे के दिन एक स्पेशल video आती है जो कि रेल यात्रा के दौरान जुड़ी कुछ ऐसी घटनाओं से रिलेटेड होती है जिससे हम सभी को कुछ कुछ सीखने को मिलता है और हम अपनी यात्रा को मंगलमय बना पाते हैं। तो दोस्तों, आज की जो घटना है मेरे एक सब्सक्राइबर ने शेयर करी है। इनकी स्टोरी मुझे बहुत ही पसंद आई, सो लगा आप लोगों को ज़रूर बतानी चाहिए ताकि इन फ्यूचर आप ट्रेन में यात्रा करें तो इससे सतर्क रहें, जिससे आपको कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों, इन्होंने कहा है कि यह एक बार एग्ज़ाम देने के लिए प्रयागराज गए हुए थे। वहाँ से उनको कानपुर जाना था और इन्होंने किया क्या कि prayag raj railway station से एक जनरल की टिकट ले ली और ट्रेन के जो रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर एक था वहीं पर बैठे हुए थे। तभी वहाँ पर एक ट्रेन आ रही थी जिस पर वहाँ से जो लोग जा रहे थे, इन्होंने पूछा कि ये ट्रेन कानपुर जाएगी कि नहीं, तो लोगों ने बताया कि हाँ ये कानपुर जाएगी। और ये किए क्या कि उसी ट्रेन के general coach में जाकर बैठ गए और जैसे ही ये kanpur railway station पर उतरते हैं वहाँ पर टीटी लोग थे और इनको जाते हुए पकड़ लेते हैं। इनसे पूछते हैं कि कहाँ से आ रहे हो, तो इन्होंने बताया कि इलाहाबाद से। बस क्या था, जैसे ही वो इलाहाबाद का नाम लिए वो टीटी लोग इनको पकड़कर अंदर जहाँ पर सारे टीटी बैठे रहते हैं उनके पास ले गए। यहाँ पर उनसे पाँच सौ रुपये की Penalty मांगने लगे। इनको कुछ समझ में नहीं आया क्योंकि इन्होंने कहा कि मैंने तो ट्रेन के general coach में यात्रा करी है, फिर किस चीज़ की Penalty. फिर उन्होंने बताया कि जिस ट्रेन से तुम आए हो इस ट्रेन में ढाई सौ किलोमीटर से पहले जनरल का टिकट नहीं ले सकते और अगर इस तरीके से जनरल का टिकट लेकर आते हो तो इसमें जो है इस तरीके की Penalty ली जाएगी। दोस्तों, ये काफ़ी निराश हो जाते हैं और इनको एग्ज़ाम देने भी जाना था, चूँकि लेट हो रही थी तो ये किसी तरह वहाँ से Penalty भर कर निकलते हैं। लेकिन इन्होंने बताया कि मुझे जानकारी के अभाव में इस तरीके से Penalty देनी पड़ी। तो आप सब लोगों को ये चीज़ें ज़रूर बताइए ताकि इन फ्यूचर आप ट्रेन में लोग यात्रा करें तो इससे सतर्क रहें। तो जी हाँ दोस्तों, ऐसी भारतीय रेलवे में कई सारी ट्रेनें हैं जिसमें कि इस तरीके का जो है डिस्टेंस रेस्ट्रिक्शन लगा हुआ है। मतलब कि वो जो ट्रेनें होंगी रेलवे की परिभाषा के अनुसार, वो जो ट्रेनें हैं, चाहे वो मेल एक्सप्रेस ट्रेनें हो या फिर सुपरफास्ट कैटेगरी की ट्रेनें हो जो कि लंबी दूरी की ट्रेनें होती हैं, उनमें जो है कुछ कुछ रेलवे स्टेशनों के बीच में इस तरीके का डिस्टेंस रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है, जहां पर कम से कम दो सौ किलोमीटर और मैक्सिमम जो है चार सौ किलोमीटर तक दूरी का जो जनरल टिकट होगा उसे आप नहीं ले सकते हैं। दोस्तों, ये सारी ट्रेनों में नहीं है, कुछ ही ट्रेनों में है। जैसे कि इसमें ब्रह्मपुत्र मेल के साथ यहाँ पर ये जो ब्रह्मपुत्र मेल में बैठ गए थे, जहाँ पर इस ट्रेन में मिर्जापुर से जो है डिस्टेंस रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है। तो इस तरीके से और भी ट्रेनें हैं जिसमें इस तरीके का रेस्ट्रिक्शन रहता है, जहाँ पर अगर आप उस कम दूरी के लिए टिकट को लेंगे तो आपको Penalty देनी पड़ती है।
दोस्तों, भारतीय रेलवे यहाँ पर जो general coach में लोग होते हैं उसमें भीड़ भाड़ को कम करने के लिए इस प्रकार की रेस्ट्रिक्शन लगा कर रखती है, ताकि जो लंबी दूरी की यात्रा जो यात्री उसमें यात्रा कर रहे हैं, जिसमें कि general coach में बैठकर जा रहे हैं, उनको इस प्रकार की कोई जो है असुविधा ना हो और वो आराम से यात्रा कर सकें। तो दोस्तों, यहाँ पर ये जानकारी के अभाव में इस तरीके से उस ट्रेन में बैठ जाते हैं जहाँ पर टीटी लोग इस चीज़ को जान जाते हैं और उनसे जो है Penalty वसूलते हैं। दोस्तों, ये जो Penalty होती है अक्सर जो है टीटी लोग इसमें लोगों को पकड़ लेते हैं। तो इस तरीके से अगर आप ट्रेन में यात्रा करिए और यहाँ पर ये जो डिस्टेंस रेस्ट्रिक्शन वाली ट्रेनें हैं, खासकर उन ट्रेनों से बचिए। और आप अगर ऐसा चाहते हैं उसमें यात्रा करना, तो सबसे पहले चूंकि ये चीज़ें है कि पता कैसे चलेगी, तो जब भी आप general का टिकट लेंगे तो आप यहाँ पर काउंटर पे जो है इस चीज़ को पूछ सकते हैं कि इस ट्रेन में ऐसा कुछ है तो नहीं जिससे यहाँ पर आपको ये जो है आगे चलकर प्रॉब्लम ना हो, और उस पर्टिकुलर आप ट्रेन में बैठिए जहाँ पर इस तरीके की Penalty वगैरह का प्रावधान ना हो। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें समझ में आई होगी। सो इस video बस इतना ही। और अगर आपकी कोई स्टोरी और आप चाहते हैं हम उसे लोगों के बीच जो है ताकि लोग जो है यहाँ पर अपनी यात्रा को मंगलमय बना सके, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स या फिर इंस्टाग्राम या फिर मुझे पर्सनल ईमेल कर सकते हैं, हम उसे संडे स्पेशल video के रूप में जरूर पेश करेंगे। सो दोस्तों, इस video में इतना ही, मिलते हैं एक दूसरे video में, तब तक के लिए धन्यवाद।